बहादरपत विठोरी अमावस्या दो हजार देईस चौदा या पंद्रा सितमबर इसनानदान का शुहूरत आजरल करेए एक काम आज अगर इस वीडियो में आपको बताएंगे साल दो हजार तेईस में बहादरपत मास के कृष्ण पक्स की अमावस्या कब है पूजा वो इसनानदान का शुहूरत पूजा विधी, नियम और इस दिन के जाने वाले कुछ विशे शुवायम के बारे में शास्त्रों के निसाल बहादरपत मास में आने वानी अमावस्या बहुत ही खास मानी जाती है भादरपत कृष्ण अमावस्या को भादो कुषा गहिनी और पिठोरिया मावस्या भी कहते हैं इस दिन कुषा नुर्म घा से खटा की जाती है माननेता है कि कुषा के बिना अंगलकारे, घार्मिकारे और कोई भी शुबकारे पूर्ण नहीं होते इस दिन नदियों में इसनान के बाद दान का विशेश महत्व है आईए जानते हैं सागो गजार थेईस में भादरपत अमावस्या तिती पूजा का शुब मूरत इसनान दान का समय पूजा विधी नियम और इस दिन कौन से कारी करना शुब होता है भादरपत अमावस्या शुब मूरत दो हजार थेईस साल दो हजार थेईस में भादरपत या पिठोरे अमावस्या 14 सितंबर गुरवाल को होगी अमावस्या तिती प्रारंपोगी 14 सितंबर प्रातकार 4 बचकर 48 मिनट पर अमावस्या तीती सिमापतों वी 15 सितंबर प्रातकाल 7 बचकर 9 मिनट पर पूजा का शुभूरत होगा प्रातकाल 11 बचकर 52 मिनट से 22 बहर 12 बचकर 41 मिनट इसनान दान का समय होगा प्रातकाल 4 बचकर 43 मिनट से प्रातकाल 5 बचकर 19 मिनट अमावस्या पूजा वे थी शास्त्रों के अनुसार इस दिन आटे से निर्मित मादूलगा सही चौसर देवियों की मूर्ती बना कर उनकी पूजा की जाती है अमावस्या के दिन प्रादा इसनान के बाद सूरे देव को जलका अरग दें और पित्रों की निमित तरपणवर दान करें शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे सरसो के तेल का दीपल जला कर शानी देव को नमन करें बादर पर अमावस्या नियम शास्त्रों के अनुसार अमावस्या तित्थी पित्रों की तित्थी मानी जाती है इस दिन तामसिक चीजों पर सेवन नहीं करना चाहिए अमावस्या के दिन प्रादकार देर तक नहीं सोना चाहिए इस दिन घार में कलाजर से कारे नहीं करने चाहिए मानिता है कि अमावस्या के दिन नकारादमक शक्तियां बहुत ज्यादा सक्री रहती है इस दिन देर राखर से बाहर नहीं रहना चाहिए अमावस्या के दिन कोई भी शुविया मांगली कारे नहीं करना चाहिए भादर पर अमावस्या उपाए शास्तों के नुसार भादर पर अमावस्या के दिन इसनान के बाद पित्रों के लिए अपनी सामर्थ अनुसार कपड़े और अंड का दान करना चाहिए इससे पितर प्रसंद होते हैं, भादर पर अमावंस्या पर पितर दोष से निजात पाने के लिए पवित्र नदियों में पुशा नामक खास मिसर जल से तरपर करना चाहिए, इससे पितर प्रसंद होते हैं और पितर दोष दूर होता है, भादर पर अमावंस्या के दिन पीप लाइक और शेयर करना ना भूले